So hello everyone, this is Snehil Srivastava and in this session we will be discussing the Hindu newspaper analysis. तो आज के फ्रंट पेज पे कुछ खास नहीं है। नेक्स्ट पेज पे हम देख सकते हैं कि यहाँ पे जो स्कूल गर्ल के ऊपर एक एसिड अटैक हुआ था और यहाँ पे भी एक छोटे से दो साल के बच्चे को एक आदमी ने सेकंड फ्लोर फर्स्ट फ्लोर से फेंक दिया। मतलब यहाँ पे इसमें से कुछ सीखने लायक तो नहीं है, लेकिन हाँ एक बात ज़रूर है कि इसमें जो है गवर्नमेंट को सेंसिटाइजेशन थोड़ा सा करना चाहिए लोगों का, मतलब सेंसिटाइज करना चाहिए लोगों को, बताना चाहिए कि किस तरह से दूसरों में भी फीलिंग्स होती हैं और उनकी फीलिंग्स की रिस्पेक्ट साथ साथ केयर भी करनी चाहिए कि किसी एक पर्सन की एक्टिविटी से किसी दूसरे को कोई नुकसान ना पहुँचे। यहाँ पे आ, मतलब सेंसिटाइजेशन पे गवर्नमेंट को वर्क करना चाहिए, एक ये ज़रूरी है, और साथ ही साथ गवर्नमेंट के साथ साथ पेरेंट्स को भी, क्योंकि बच्चों की अपब्रिंगिंग कैसे करी गई है ये भी उनके माइंडसेट को काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करता है, काफ़ी ज़्यादा डिसाइड करने का काम करता है। आगे बढ़ते हैं। Government says breast cancer not a matter of national और एक्सट्रीम अर्जेंसी। मतलब गवर्नमेंट का कहना है कि जो breast cancer है ये जो कि वुमेंस में पाया जाता है, ये एक्सट्रीम अर्जेंसी का मैटर नहीं है, ठीक है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हम इस वीडियोज़ में सिर्फ और सिर्फ न्यूज़ को ही डिस्कस नहीं करते, क्या कितना सही है कितना गलत है, इसके क्या इम्पैक्ट्स हैं, ये भी डिस्कस किए जाते हैं। तो ये न्यूज़ है केरला का केस है एक, तो हम देखते हैं आगे क्या है उसमें। तो breast cancer में से एक होता है intense luminal A breast cancer, ठीक है। तो ये मेन इस जो ये जो केस है इसमें लुमिनल ए वाले टाइप के breast cancer की बात करी गई है, जिसमें कि जो ड्रग दी जाती है, पहली बात तो ये काफ़ी इंटेंस होता है, काफ़ी ज़्यादा डेंजरस होता है। इस breast cancer के टाइप में से लुमिनल ए वाला जो होता है इस काफ़ी ज़्यादा डेंजरस होता है। इसके लिए जो ड्रग रिकमेंड करी जाती है उसका नाम है राइबोसिक्लिब, ठीक है। राइबोसिक्लिब जो कि जिसको बनाने वाली कंपनी है नोवार्टिस, ठीक है। नोवार्टिस फर्म इसको बनाने का काम करती है, द ओनली कंपनी, ठीक है, राइबोसिक्लिब को इंडिया में। ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है और साथ ही साथ अनअवेलेबल एट अफोर्डेबल प्राइस, मतलब अफोर्डेबल प्राइस पे ये अवेलेबल नहीं पाई जाती। मैटर जो है पूरा ये इसी को लेकर के, देखिए इस आर्टिकल में क्या है ना कि एक वुमन को breast cancer हुआ, फिर उसको डिटेक्ट किया गया तो पता चला कि जो breast cancer है वो लुमिनल ए टाइप का है। अब वो उनकी जो इनकम थी इतनी ज़्यादा नहीं थी कि वो अफोर्ड कर पाएँ साठ हज़ार का ये खर्चा लुमिनल ए breast cancer को ट्रीट करने वाली ये जो ड्रग है राइबोसिक्लिब, इसका मतलब कि इसका कॉस्ट अराउंड सिक्सटी थाउजेंड के अराउंड पड़ रही थी इनको, और ये इनके लिए अफोर्ड करना हर महीने काफ़ी एक्सपेंसिव पड़ जा रहा था। अफोर्डेबल प्राइस पे अवेलेबल नहीं थी क्योंकि आ, सीधी सी बात है ये एक आ, एक इंटेंस है और साथ ही साथ एक टाइप है, मतलब कि ऑलरेडी breast cancer ऐसा नहीं कह सकते कि कम होता है, है ना, लेकिन लूमिनल ए के कितने मरीज़ हैं टोटल पेशेंट्स में से, ये अभी किसी को नहीं पता है, इसके ऊपर कोई डेटा या रिपोर्ट नहीं आई है, इस पर ध्यान नहीं दिया गवर्नमेंट ने अभी तक, ओवरऑल हम ये कह सकते हैं, ठीक है। तो इस वजह से इसकी जो दवाइयाँ हैं वो सिर्फ एक ही फर्म बनाती है और इसके आ, दूसरी जेनरिक ड्रग्स बनाने को गवर्नमेंट ने अभी तक अथॉरिटी नहीं दी है किसी को भी, ठीक है। मतलब कि इसकी कॉपीज़, इसके अदर जो वर्जन्स होते हैं वो बनाए जाएं, ऐसी अभी अथॉरिटी नहीं मिली है, ठीक है। देखिए होता क्या है कि ड्रग्स जो होती हैं वो कई तरीके की होती हैं, ठीक है। तो एक होती हैं पेटेंट, पेटेंट ड्रग्स, ठीक है। पेटेंट ड्रग्स होती हैं जो कि स्टैंडर्ड क्वालिटी की होती हैं, एक फर्म उनको बनाती है, कोई भी फर्म है, यहाँ पे नोवर्टिस फर्म है और अलग-अलग दवाइयों में अलग-अलग फर्म हो सकती हैं। तो पेटेंट जो होती हैं ना वो दवाइयाँ महंगी होती हैं क्योंकि उनको एक स्टैंडर्ड फर्म बना के देती हैं, तो उसी की कॉपी कुछ बना दी जाती हैं जेनरिक ड्रग्स, ठीक है। उन्हीं की जो कॉपीज़ होती हैं उनको बोलते हैं जेनरिक ड्रग, जो कि सस्ती होती हैं और काम भी उनका लगभग वैसा ही होता है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं पाया जाता। लेकिन इंडियन गवर्नमेंट ने अभी तक ये जो दवाई है राइबोसिक्लिब, मतलब राइबोसिक्लिब नाम की जो हम देख रहे हैं ड्रग है, इसको अभी तक मैन्युफैक्चर करने का अदर किसी और को अथॉरिटी नहीं दी है, मतलब जेनरिक ड्रग्स बनाने की अथॉरिटी नहीं दी है इस ड्रग की, ठीक है। तो ये यहाँ पे इशू आता है कि भाई देखिए, एक तो हाँ एक्सपेंसिव है, सीधी सी बात है, आपने भी देखा कि ये साठ हज़ार की पड़ती है ओवरऑल इसकी मेडिकेशन इस ड्रग की साठ हज़ार हर महीना, तो ये काफ़ी एक्सपेंसिव है, एक नॉर्मल आदमी इसको अफोर्ड नहीं कर सकता इंडिया में, ठीक है, अफोर्डेबल प्राइस पे नहीं है, और गवर्नमेंट ने इसकी जेनरिक ड्रग बनाने को भी नहीं दिया। तो अब ये ना कंसर्न बन जाता है। इसी वजह से वहाँ के जो जो कपल्स थे, मतलब जिसमें से एक वुमेन थी और उनको आ, मतलब इस लूमिनल ए वैरायटी के breast cancer से जूझना पड़ रहा है, तो वो केरला के हाई कोर्ट पहुँचे। केरला के हाई कोर्ट में उन्होंने अपना बताया है सारी कंडीशंस। तो आ, सारी कंडीशंस बताने के बाद ये हुआ कि आ, आगे मतलब बातें चली, बट गवर्नमेंट ने वही ये स्टेटमेंट दिया। यहाँ पे हम देख सकते हैं नेशनल और एक्सट्रीम अर्जेंसी नहीं है, ऐसा स्टेटमेंट दे के गवर्नमेंट ने अपने आप को साइड कर लिया वहाँ से, ठीक है। इसके पीछे कई रीजंस हो सकते हैं, पॉलिटिकल रीजंस भी हो सकते हैं और कुछ इकोनॉमिकल रीजंस भी हो सकते हैं और कुछ सेफ्टी रीजंस भी हो सकते हैं विद रिस्पेक्ट टू जो भी uh, वो है हमारे क्या कहते हैं पेशेंट्स हैं उनको लेकर के। आगे बढ़ते हैं, आप कुछ रिपोर्ट्स और डेटा देख लेते हैं related to breast cancer. Breast cancer से रिलेटेड डेटा में Indian Council of Medical Research का एक डेटा है जिसमें से बताया गया कि वन लाख वुमेंस में से हंड्रेड पॉइंट फाइव वुमेंस जो हैं वो breast cancer से सर्वाइव कर रही हैं, मतलब जूझ रही हैं।
अभी कितने टोटल नंबर ऑफ केसेस हैं? One lakh eighty two thousand cases हैं और माना जा रहा है कि 2030 तक में इंडिया के अंदर ढाई लाख केसेस इसके पाए जा सकते हैं। अभी तक इसका लूमिनल ए वैरायटी में कितने केसेस हैं उनका ब्रेकअप नहीं किया गया है, मतलब कि ओवरऑल जो टोटल केसेस हैं, मतलब one lakh eighty two thousand cases हैं, अब इनमें से कितने लूमिनल ए वैरायटी के केसेस हैं अभी तक इसका कोई भी डेटा सामने नहीं आया है। ठीक है, मतलब कि ये काफ़ी ज़्यादा केस है ऑब्वियसली, है ना। अगर एक लाख लोग भी इससे जूझ रहे हैं, आने वाले टाइम में ये बढ़ने वाला है, ठीक है, तो फिर गवर्नमेंट को इस पर कुछ ना कुछ तो ध्यान देना ही चाहिए। जैसे कि अभी कोविड की बात थी, तो कोविड में क्या हुआ था कि पहले तो कम था, बाद में बढ़ गया काफ़ी, ठीक है। तो अगर किसी की भी लाइफ, देखिए गवर्नमेंट के लिए तो लोग हैं, है ना, गिनती है सिर्फ कि भैया एक आदमी मर गया, दो आदमी मर गया, बट अगर हम देखें उनकी फैमिली से पूछो तो उनके लिए तो वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पर्सन रहा होगा ना। तो गवर्नमेंट को हर इंडिविजुअल के लाइफ को ध्यान में रख के काम करना चाहिए और अगर ऐसे केसेस आते हैं तो गवर्नमेंट को उन पर अलग से स्पेशल ध्यान देना चाहिए, उनको असिस्ट करना चाहिए, है ना। आखिरकार गवर्नमेंट बनी किस लिए है? आगे डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट कहती है कि तेईस लाख वुमेन्स जो है वो breast cancer से जूझ रही हैं, जिनमें से छः लाख पचासी हज़ार की डेथ भी हो चुकी है। At the end of twenty twenty, मतलब 2020 के एंड में, I think ये वन ईयर का डेटा है, एंड 2020 के एंड में पाँच साल का जो डेटा निकाला गया 2015 से, उसमें 78 लाख वुमेन इससे पीड़ित हैं। This makes world's most prevalent cancers, मतलब कि जो मोस्ट प्रेवलेंट कैंसर्स होते हैं उनमें से सबसे ज़्यादा प्रेवलेंट कैंसर है breast cancer, ठीक है। गवर्नमेंट डिनाई, गवर्नमेंट क्या डिनाई कर रही है? अब गवर्नमेंट, जैसे हमने यहाँ पे आर्टिकल में देखा कि गवर्नमेंट क्या कह रही है, नेशनल या एक्सट्रीम अर्जेंसी नहीं है, तो गवर्नमेंट डिनाई किस बात से कर रही है? गवर्नमेंट डिनाई कर रही है right to health से, right to life से, जो कि हमारे आर्टिकल 21 में दिया है fundamental right के, ठीक है। fundamental right का आर्टिकल 21 क्या कहता है? Right to life and personal liberty. तो लिबर्टी की तो बात नहीं, लेकिन हाँ यहाँ right to life की बात ज़रूर है और right to health की बात भी, क्योंकि right to life के अंदर right to health अपने आप आ जाता है। क्या मतलब क्या डिनाई करा? अफोर्डेबल और सफिशिएंट सप्लाई ऑफ ड्रग को यहाँ पे डिनाई करा गया है गवर्नमेंट के द्वारा। केरला हाई कोर्ट ने बोला भी गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट ने कुछ बॉडीज़ को बैठाया कि आप चेक कीजिए इस पर क्या किया जा सकता है, इसको जेनरिक ड्रग्स बनाई जा सकती है नहीं, तो फिर उन्होंने ओवरऑल डिनाई कर दिया। <clears throat> Next आता है right to health पे, क्योंकि अब ये इशू तो था ही था, अब इस इशू पे तो भाई गवर्नमेंट ने जो बोला बोला, हाई केरला हाई कोर्ट ने जो बोला बोला, बट ये हमारे इससे हम क्या सीख सकते हैं? इससे हम ये सीख सकते हैं कि ये जो right to health है वो कहाँ मेंशन्ड है। right to health हमारे आर्टिकल 21 में है, ये तो पता है, लेकिन इसको लिया गया है आर्टिकल 47 से, जो कि dpsp है। आर्टिकल 47 dpsp, इस पर हमने कल पढ़ा था, directive principles of state policy, जो कि स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट जब भी कोई प्लान या फिर स्कीम या पॉलिसी लेके आती है तो इन सब बातों को ध्यान में रख करके लेके आती है।
जिससे कि लोगों को वेलफेयर किया जा सके, है ना, ध्यान दिया जा सके, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सुविधा प्रोवाइड करी जा सके। तो अब इसको आर्टिकल 47 में रखे थे तो ये नॉन जस्टिशिएबल था, मतलब कोई इसको लेकर के कोर्ट में नहीं जा सकता था। लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे भी कोर्ट में ये दो, यहाँ पे जो कपल्स थे वो कोर्ट गए, केरला हाई कोर्ट गए, वहाँ पे गए, केरला हाई कोर्ट ने इस पर स्टेप भी उठाया। गवर्नमेंट का क्या जवाब आया, अभी आगे वो चलेगी प्रोसीडिंग्स, चलती है नहीं चलती वो देखा जाएगा, वो उनका मैटर है। हमारा एज एस्पिरेंट क्या है कि आर्टिकल 47 पहले क्या था, वो नॉन जस्टिशिएबल था, लेकिन क्योंकि dpsp में था उसको मूव करके right to health को मूव करके आर्टिकल 21 में ला दिया fundamental right के। तो अब ये क्या हो गया, जस्टिशिएबल हो गया। अब इसको लेके कोई भी कोर्ट जा सकता है और कोर्ट से कह सकता है कि गवर्नमेंट हमें हमारा जीने का अधिकार, हेल्थ का अधिकार नहीं प्रोवाइड कर रही है। कब ऐड किया गया है? ये ऐड किया गया है seventy fifth independence day two thousand twenty one में इसे ऐड किया गया है। इसके बाद ये seventy fifth
Now seventy fifth independence day two thousand twenty one में इसको मूव किया गया था। तो सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे मतलब कि ये किस कमीशन में हुआ था? 15th finance commission में इसको मूव किया गया था अंडर एन के सिंह के द्वारा। 15th finance commission में और कौन से बड़े अमेंडमेंट्स आए थे? तो बड़े अमेंडमेंट में हम देख सकते हैं कि 15th finance commission में जब बात हुई थी तो उसमें ये हुआ कि state now will get 41% instead of, ये 42% है, 41 नहीं है, ये 42% है, ठीक है। मतलब स्टेट को 41% फंड मिलेगा टैक्स में से, पहले 42% मिलता था, अब वो 1% जो होगा वो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर को और ज़्यादा डेवलप कराने में 2021 से 2026 तक के टाइम पीरियड के लिए। मतलब कि 2021 से 2026 तक बाकी स्टेट्स को जो फंड मिलता है 42% मिलता था, अब वो 41% हो गया और वो 1% जाएगा जम्मू कश्मीर के डेवलपमेंट के लिए। सो यहाँ पे ये हमारा जो आर्टिकल था इससे रिलेटेड, जहाँ पे गवर्नमेंट ने डिनाई किया कि breast cancer जो है वो नेशनल और एक्सट्रीम अर्जेंसी नहीं है, तो उसको हमने रिलेट किया। देखिए कैसे, पहले हम उस पर डेटा पे गए कि क्या-क्या डेटा गिवन है, फिर इसके बाद पॉलिटिकल एस्पेक्ट में क्या-क्या है, और फिर उस पॉलिटिकल एस्पेक्ट में उस कमीशन में और क्या किए अमेंडमेंट्स किए गए थे, तो ये सब हमने एक साथ डिस्कस किया।